Padmashri Simon Oraon की कहानी बिहार के दशरथ मांझी की कहानी जैसी ही है। साइमन ओरान की कहानी भी किसी फ़िल्म पटकथा से कम नहीं। साइमन ने अकेले ही नहरों का निर्माण किया। उन्होंने अकेले ही पहाड़ काटकर तीन बांधों का निर्माण भी किया। और शायद यही वजह है कि लोग उन्हें Water Man के नाम से भी जानते हैं। पर्यावरण संरक्षण, जल संरक्षण और वर्षा जल संचयन में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए उन्हें padma shri अवार्ड से नवाजा भी गया। बहरहाल, अब वो तिरासी साल के हो चुके हैं। सिमोन के प्रयास से उनके और उनके आसपास के कई गाँव अब पानी की समस्या से दो चार नहीं होते, बल्कि अब वहाँ उगने वाली सब्ज़ियाँ और अनाज दूसरे जिलों में भी जाती हैं। सिमोन के इस सफ़र को लेकर उनसे बातचीत की हमारे संवाददाता सत्यजीत कुमार ने।
Padmashri Simon Oraon किसी पहचान के मोहताज नहीं। उन्हें ये सम्मान पर्यावरण के क्षेत्र में, जल संरक्षण के क्षेत्र में और रेन वाटर हार्वेस्टिंग के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने के लिए दिया गया है। ये उनका घर है और ये देख सकते हैं कि किस तरह से उनको सम्मानित इस क्षेत्र में लगातार किया जाता रहा है। उनको लगातार जो है अवार्ड मिले हैं। लेकिन बड़ी बात यह है, ये प्रेसिडेंट जो है हॉल में उनकी तस्वीरें भी जो है यहाँ पे है यहाँ। बड़ी बात यह है कि आज वो कर्ज में है और कई राज्य सरकारें जो है बहुत सारे फैसिलिटी पद्मश्री को देते हैं, जैसे मेडिकल फैसिलिटी हो, अन्य फैसिलिटी हो, लेकिन इनका जो घर है उससे पानी टपकता है। बरसात के दिनों में रहने में भी मुश्किल होती है। गरीबी के दिन वो काट रहे हैं। गरीबी इस कदर हावी है कि वो साफ तौर से कहते हैं कि इससे, इस अवार्ड से अच्छा अगर मुझे लाल कार्ड मिलता तो शायद वो ज़्यादा बेहतर होता। कम से कम हम जो है ढंग से जिंदा रह पाते, ढंग से जी पाते। और उन्होंने राहें दिखाई है कि आखिर जल को संरक्षण कैसे करना है, जो कि आज सबसे बड़ी बात है। यहाँ पे वाटर कंजर्वेशन जो है उस पर प्रधानमंत्री भी जोर दे रहे हैं, लगातार वो कह भी रहे हैं कि पानी बचाइए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि विश्व में पानी किस तरह से जो है कम होता जा रहा है, चाहे वो साउथ अफ्रीका हो, किस तरह से वहां पे पानी कम हो गया है। तो ये राहें उन्होंने दिखाई है और वो हमारे साथ हैं। चाहते हैं हम उनसे सीधे बातचीत करेंगे कि उनको जो है ये उल्लेखनीय सम्मान क्यों मिला और बड़ी बात ये है कि आज उनके हालात क्या हैं। बाबा ये बताइए कि ये सम्मान जो आपको मिला, प्रेसिडेंट ने आपको दिया, जल संरक्षण और जो है रेन वाटर हार्वेस्टिंग के आप जीते जाते मिसाल हैं, उसके वजह से पर्यावरण के क्षेत्र में काम करने की वजह से मिला, तो आपने क्या उल्लेखनीय काम किया और आज आपके माली हालात क्या है, आर्थिक हालात क्या है?
देखिए, अभी तो हम इतना पहले पूरा परिवार पूरा गांव घर ने बहुत लाचार था कि कर से करीब सराई का लाठा बना बना खाता था, मखुआ का लाठा बना के खाता था, नेवर का लाठा वहाँ के खाता था, जंगल का सारा चीज, कांदा कोयला का खाता था हमारे देखत तक। मगर हम कर से करीब हरिहरपुर जामटोली पहाड़ से छह गो झरना था और इतना नाली था वो यहाँ गर्मी में तीन फीट पानी बहता था। तो हम उसी के देखे हमारा पुरखा लोग जमीन तो जरूर धरा मगर जमीन को बनाने खेत आन कमाने लायक जमीन के नहीं बना सका।
तो उसको पानी रोकने के लिए आपने काम किया।
हाँ, से ले हम पहले तीन ठो बांध बांधे हैं, एगो बांध बांधे हैं नेरपतरा।
हाँ, बांध बांधा आपने।
हाँ, जमीन बना के नेरपतरा ने।
हाँ।
और दूसरा बांध बांधे है जमीन बना के अंत भलू, और तीसरा बांध है खरवा गढ़ा। और उसमें सारा जनता का दो फसल खेती होता है, जहाँ एक फसल नहीं होता था तहाँ धान दो फसल होता था।
दो फसल होने लगा। बाबा ये बताइए, सबसे बड़ी बात यह है कि कई सरकारें जो हैं मेडिकल की फैसिलिटी देती है, जो पद्मश्री जीतते हैं, या अन्य फैसिलिटी देती है, आपको कुछ मिला उस तरह का, या आपके आर्थिक हालात आज क्या हैं?
देखिए, अभी तक तो हमको कोई सहयोग सरकार बर से नहीं मिला है और अभी तक हमारा बाल बच्चा को पढ़ाने लिखाने नहीं सके, अभी वो खेती बाती कर रहे हैं और हमारे नाती लोग को भी पढ़ाने ठीक से नहीं सक रहे हैं। कहा कि हम तो समाजे के काम हम बता रहे हैं, इक्यावन से पढ़ा राजा है और इक्यावन से इक्यावन गांव का आदमी को एक साथ बैठाना उठाना बात विचार करना, झगड़ा झटी होता है, सारा चीज को एक साथ फैसला करना।
एक, एक हम इस वक्त जो है एक क्लियर करना चाहेंगे कि ट्राइबल इंस्टीट्यूशनल सिस्टम होता है पढ़ा राजा, यानी इनको जो है इनकी बातें सर्वमान्य होती हैं, लोग इनके पास आते हैं, अप्रोच करते हैं, किसी तरह का कोई डिस्प्यूट है, कोई कंटेंशियस इशू है, तो उसमें अगर ये कुछ फैसला देते हैं तो वो मान्य है और इसको सरकार भी रिकॉग्नाइज करती है। लेकिन दुखद बात यह है कि इनको पद्मश्री मिला, इतना वाइड रिकॉग्नाइजेशन है, बावजूद इसके इनके माली स्था-, हालात को सुधारने के लिए सरकार ने कोई कदम नहीं उठाया और ये कर्ज में भी हैं। बाबा आप कर्ज में भी हैं?
हाँ, कर दिन भी है अभी।
किस लिए कर्ज लिया था?
तालाब बनाने के लिए, अस्सी फीट लंबा और पैंतीस फीट चौड़ा, और गाड़ी से अब उतना दिन तो आदमी से कुड़वाई है, मगर अब की हम गाड़ी से कुड़वाई की पंद्रह दिन में पानी निकासी किया और यहाँ पीने खाने के लिए और मछली पालन करने के लिए उसमें अभी चालू किए हैं।
कर्ज किससे लिया था, बैंक से या महाजन से?
बैंक से।
बैंक से।
हाँ, एक
तो कर्ज भी लिया, तो इन्होंने कर्ज लिया तालाब बनाने के लिए और वो कर्ज अभी भी आपके ऊपर है। आप चाहते क्या हैं? कुछ सरकार से आप चाहते भी हैं?
देखिए, उसको सोचना चाहिए हम क्या करेंगे। हम तो बहुत साधारण आदमी हैं, सामाजिक आदमी हैं। हम कर से करीब इक्यावन गांव को एक साथ बैठाना उठाना, एक कतनो झगड़ा झटी आपस में होता है सबको सलटाना। हम सीधे कहते हैं कि किसी को मारपीट करना गलत है। उड़ीद मड़ुआ के मारपीट करने से दाना निकलता है, आदमी के मारपीट करने से जान निकलता है। तो से ले हम कहते हैं जिसको कमाना है तो जमीन से लड़ो और बिजनेस करो, जिसको डूबना है तो आदमी से लड़ो। प्रेम नहीं है तो दुनिया में कोई धर्म नहीं। जो आदमी सहता है से आदमी लहता है, नहीं सहता से आदमी बहता है।
प्रेम नहीं तो कुछ भी नहीं, लड़ना है तो जमीन से लड़ो, अपनी राहें निकालो, सफलता की राहें निकालो। ये कहना है simon oraon का और यही वो करते आए हैं। और माली हालात उनके ठीक नहीं है, बावजूद इसके इनकी कोई मांग सरकार से नहीं है। इनका साफ तौर से कहना है कि मैं इक्यावन गांवों का पढ़ा राजा हूं, सरकार को सोचना है, मुझे नहीं सोचना कि मुझे क्या चाहिए। सरकार को यह सोचना है कि क्या इनके लिए कुछ करना है या नहीं करना है। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, बेड़ो।